आज एक बहुत ही बढ़िया और आसान किड्स फेवरेट पॉप्सिकल्स का रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। ये ग्रेप्स पॉप्सिकल्स, इसको बनाने के लिए आसान है, लेकिन फ्रिज में सेट होने के लिए कुछ घंटे लग जाता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने कुछ ग्रेप्स ले लिया है। अगर वज़न में इसको देखें तो ये 250 ग्राम ग्रेप्स है और ग्रेप्स को अच्छे से धो के लेना ज़रूरी है। जैसे हम साग सब्जी वगैरह पानी में धोते हैं, उस तरीके से पानी में डाल के मैंने इसको 15-20 मिनट रखा, फिर पानी से छान के लिया है। इसमें हम पॉप्सिकल बना के तैयार करेंगे। घर में अगर हम पॉप्सिकल बनाते हैं फ्रूट से, बनाने के लिए आसान और प्योर चीज़ हमको मिल जाता है, जो कि बाज़ार में नॉर्मली कलर डाल के पॉप्सिकल वगैरह मिलता है और प्योर फ्रूट का नहीं मिलता है। तो पहले एक ब्लेंडर की जार ले लेंगे, उसमें धुले हुई ग्रेप्स को ले लेंगे। ये तो ग्रीन ग्रेप्स में मैं बना रही हूँ। अगर आप पर्पल कलर का ग्रेप्स यूज़ करते हो तो पॉप्सिकल का कलर बहुत ही बढ़िया आता है। ग्रेप्स को अभी ब्लेंड करके ले आएंगे। ग्रेप्स को मैंने ब्लेंड कर दिए अच्छी तरीके से और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाया है अभी तक। ग्रेप्स को अभी हम छानेंगे तो एक छन्नी ले लेंगे और जो ब्लेंड किया हुआ ग्रेप्स को इसमें डाल देंगे। आप चाहे तो ग्रेप्स की पल्प के साथ बिना छाने इसमें से पॉप्सिकल बना के तैयार कर सकते हो, लेकिन उस तरीके से करने से जो पल्प है वो मुंह में आ जाता है और ग्रेप्स का छिलका जो है खाने के टाइम मुंह में आ जाता है, तो फिर उतना अच्छा नहीं लगता है। इसलिए अच्छे से पहले इसको हम छान लेंगे। स्वाद के हिसाब से इसमें हम शक्कर डालेंगे। मैं यहाँ टू टेबल स्पून शक्कर ऐड कर रही हूँ। उसके साथ काला नमक डालेंगे हाफ टी स्पून, आधा चम्मच डालेंगे नींबू का रस। तो आधा नींबू से रस निकाल के मैंने ले लिया है। सारे चीज़ को एक बार मिला देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसका पानी का मात्रा कम ज़्यादा कर सकते हो और शक्कर का मात्रा भी कम ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन खाली जूस लेने से अच्छा है थोड़ा सा पानी मिलाया जाए तो ये पॉप्सिकल भी अच्छे से सेट हो जाएगा। अभी हम पॉप्सिकल का एक मोल्ड ले लेंगे। इस तरीके की मोल्ड जो है बाज़ार में आसानी से मिल जाता है और इसमें हम जो ग्रेप्स का जूस बनाए थे उसको डालेंगे। आप किसी में भी इसको सेट कर सकते हो। अगर आपके पास पॉप्सिकल का मोल्ड नहीं है तो आप कोई भी छोटा कटोरी ले लो और उसके ऊपर एक फॉयल लगा दो, फॉयल पेपर, फिर उसके ऊपर एक आइसक्रीम का स्टिक ऐड कर दो, तो भी वो अच्छे से बन के तैयार हो जाता है।
मोल्ड का कवर अभी बंद कर देंगे। एक बात की ध्यान रखें, मोल्ड को पूरा जूस में ना भरे, थोड़ा सा कम रखें, नहीं तो ये जो स्टिक और कवर हम डालते हैं उस टाइम जो जूस है पॉप्सिकल की मोल्ड के ऊपर आ जाता है। अगर आ गया भी ऐसे तो आप एक टिश्यू पेपर लेके उसको क्लीन कर लीजिएगा, फिर इसको फ्रिज में डालना है। अभी हम इसको डीप फ्रिज के अंदर चार पाँच घंटा के लिए रखेंगे। पाँच घंटे बाद मैं पॉप्सिकल की मोल्ड को रेफ्रिजरेटर से निकाल के लाई हूँ। अभी यह अच्छे से सेट हो चुका है और इसको मैंने हल्के से धो लिया है बैक साइड से। अगर हम थोड़ा सा पानी में डुबा के इसको निकालेंगे तो ये अच्छे से निकल के आ जाएगा। अभी आप देख सकते हैं ना इसमें हमने कलर डाले हैं, ना कुछ भी ज़्यादा मसाला हो या कुछ भी कोई चीज़ नहीं डाले। प्योर जूस में थोड़ा सा पानी डाल के इसको बनाया है, फिर भी कितनी अच्छे से बनी हुई है। ऐसे तो आइसक्रीम हो या पॉप्सिकल हो, इसको ज़्यादा टाइम तक हम सर्व करके नहीं रख सकते क्योंकि ये पंद्रह बीस मिनट के अंदर मेल्ट हो जाता है। फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए इस ट्रे में ले रही हूँ। आप देख सकते हैं कलर कितना परफेक्ट है और इस समर के सीज़न में अगर आप एक बार भी इस मोल्ड में बनाए तो छः आइसक्रीम बन के तैयार होता है, फिर दो तीन बार बच्चों को ये सर्व तो हो ही जाता है। तो अभी हमारा इजी सा फ्रेश फ्रूट की जूस से बनी हुई पॉप्सिकल्स या चुस्की तैयार है। खाने के लिए बहुत टेस्टी है और जब आप इसको बनाते हो ना तभी आपकी टेस्ट के हिसाब से थोड़ा कम ज़्यादा कोई भी मसाला इसमें डाल सकते हो टेस्ट के लिए। इवन चाट मसाला भी अगर डाल दिए तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव जो है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारी नई नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करने से मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी वो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन के रूप में पहुँच जाएगा।